दोस्तों एक बार फिस से हमारे ट्रूप चैनल टेक्निकल अज़ा में आपका बहुत-बहुत साकत है हाजिर हम आपके सामने एक नएव वीडियो के साथ दोस्तों अगर आप सिसी वेलिया कॉमें सर्विस सेंटर से इंचान लखें तो हम आपको एक अच्छी इफोर्मेशन ब अभी से बात हुई है तो जो भी बैंकिंग कोर्स्पोंडेंट का काम करता है और एक जो आई-पी एड्रेस की प्रॉब्लम है हम लोग यू आई-डी को बोले है कि आप आई-डी आई-पी एड्रेस डिस्पेंस कर दो यह महंगा है और कई जेका मिलना ही मिलता है तो उन्हो यूची अलाव कर सकते हैं तो यह बहुत अच्छी ख़बर है और सब्सक्राइब सब्सक्राइब अगर हमारे पास सारे CACs बीची बन जाएंगे तो हम सारे CACs को यूची आई-डी का काम दे पाएंगे और लिंकेज इन टेपलेस अधा अगर हम लोग कोशिश कर रहे हैं क टैबलेट से बच्चों का भी करें स्कूल में जाने का अभी एक यूआडी ने पाइलेट कुछ हमारे लिए लिए अलाव किया है तो हम टैबलेट जगा करके भी अपडेश और चिल्रन करें जैसे निया बच्चा पैदा होगा हम अपना एड्रेस हॉस्पिटल लिया उस न सबसे अच्छा इड़्ांटेज है और दो आपको दोनों आंगे आपको अपडेट का पैसे मिल जाता है बच्चे का अथार बनाने के लिए वैसे इतनी खुशी होती है बच्चे-बच्छी जब पैदा होता है परिवार में कितनी दौए हैं लोग आपको देंगे कि अगर बच्चा पैदा होगा तो आप मुझे बुला ले ना मैं करके यहां पर इसका आधार बना दोगा तो यह सारे काम आधार के शुरू हो रहे हैं and hopefully we should be able to get them sorted out as quickly as possible and जो हमारी आधार की हमारे बच्चे बच्ची की परिशानियती वो दूर हो जाएगी और हम इसको वहर कम करके huge opportunity for business कि आधार भी बहुत बड़ा business है बहुत सारे बच्ची अपनी photo बदल वाएंगे photo पुरानी हो जाती है और 8 से 15 के बाद फिर दुबारा biometric authentication होता है all that will happen through the same system अभी सरकार को लगता है अगर इसको penetration करना है इसको अगर लोगों के घर के पास पहुचाना है तो CAC से अच्छा और कुछ नहीं है उन्होंने कोशिश करें सी उन्होंने post office को दिया पीसल को दिया बैंक को को दिया लेकिन सबसे अच्छा भी CAC है and that is the reason why they are now saying that CAC be used for the purpose of allowing access to other services in villages through the centers so hopefully हम लोग करेंगे आपसे request से थोड़ा ध्यान से करना और थोड़ा complaint नहीं आएगी तो फिर हमारे CAC में कुछ कुछ शयतानी करने वाले उनकी वजह से पुड़ी और नाम होती है अब लग उनको identify करें उनको blacklist करें और जरूर तो फिर पुलिस केस फाइल करके उसको close करेंगे but we will not be able to try and accept any of these deviations क्योंकि उसमें अभी पहले बहुत नुक्सान हो चुका है अभी उस नुक्सान क्योंकि सारे CAC का नुक्सान होता है only because of few of the VLEs of overcharging और doing some machine to the biometric authentication यह allowed नहीं होगा तो आधार का काम हो शुरू करेंगे और the next अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप नीचे comment box में जरूर लिखें अगर आप हमसे जुर्ण चाहते तो आपको नीचे वाश्रप गुरूप लेक पराप्त हो जाएगा आप जुलके हमसे बार्श कर सकते हैं तब तक कि आप अपने परिवार और अपना बेहत खेल रखे हुआ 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 है थाओे म सवाल आप हुआ है